हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी जो कि दो बूंद तेल में मैं बनाने वाली हूँ और सभी को इतनी ज़्यादा पसंद आएगी, बच्चे बड़े सभी लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे इस रेसिपी को। और जब भी आपका मन करे तो ये झटपट बन जाती है, जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे, बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिए हैं दो कच्चे आलू, थोड़े बड़े साइज़ के हैं और इनको मैंने अच्छे से छील के वॉश कर लिया है साफ़ पानी में। और उसके बाद हमें लेना है इस तरीके का कद्दूकस जो बड़े होल वाला होता है ना, उससे लेना है। आप यहाँ पे छोटे वाले से भी कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है इसे बड़े बड़े लच्छे जैसे रहते हैं ना, वो टेस्ट में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। उसके साथ मैंने यहाँ पे लिया है एक शिमला मिर्च, जिसको मैंने कद्दूकस करके लिया है इसी वाले से। उसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च, जिनको काट के लिया था। और साथ में मैंने यहाँ पे लिया है एक फूल गोभी, छोटे साइज़ की थी, और उसको भी मैंने कद्दूकस करके लिया है। आपको जो भी सब्ज़ियाँ पसंद हो वो सब्ज़ियाँ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। साथ में मैंने लिया है एक बड़े साइज़ की गाजर, जिसको कद्दूकस करके लिया है। और साथ में डालेंगे हम इसमें हरी धनिया की पत्ती ढेर सारी। और इसी के साथ में अब हम इसमें ऐड करेंगे बाइंडिंग के लिए बेसन। तो अभी मैंने चार चम्मच बेसन का यूज़ किया है और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे गेहूँ का आटा। तो आप चाहें तो पूरा गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं या फिर बेसन से भी बना सकते हैं, और चाहे तो इसमें सूजी का भी यूज़ आप कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने चार चम्मच बेसन लिया है और चार ही चम्मच गेहूँ का आटा लिया है। और अगर हमें आगे ज़रूरत पड़ेगी तो हम और भी यूज़ करेंगे, तो अभी एक साथ नहीं यूज़ करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच चिली फ्लेक्स। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आधा चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर और अब मैंने लिया है चौथाई चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, जिससे बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर आएगा। और आप इसकी जगह पे नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच लगभग नमक लिया है, आप यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिए। तो चलिए अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आपको याद रखना है फ्रेंड्स, कोई भी पानी वगैरह नहीं यूज़ करना है, क्योंकि हमारी जो सब्जियाँ हैं ना उनमें खुद का इतना जो पानी होता है ना, उसी में हमारे जो आटा और बेसन है ना वो मिक्स हो जाएँगे। तो मुझे तो इसमें बिल्कुल ही पानी की ज़रूरत नहीं लगी थी, आपको लगे तो आप ऐड कर सकते हो, लेकिन इसमें ज़रूरत पड़ती नहीं है क्योंकि सब्जियों का बहुत सारा पानी होता है। तो अभी मुझे थोड़े बाइंडिंग में कमी लग रही थी, अच्छे से सब्जियाँ बाइंड नहीं हो रही थी, तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच गेहूँ का आटा और यूज़ किया है। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके हमारा मिक्सर जो है ना तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हाथ में इसको लेके देखेंगे ना और इसको बाइंड करके देखेंगे। अगर ये अच्छे से बन रहा है, बाइंड हो रहा है, तो हमारी जो आ, मिक्सर है ना परफेक्ट है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको बाँध के देखा है, बिल्कुल परफेक्ट है।
तो तो चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं हम गैस की तरफ़। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने एक पैन और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के अच्छे से ग्रीस कर दिया है। और अब हमने जो मिक्सर बनाया था ना, उसको थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से फैलाएँगे। आप चाहे तो इसको पतला भी रख सकते हैं या फिर थोड़ा सा मोटा भी रख सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ा सा मोटा रख रही हूँ। इसमें फ़र्क इतना होगा कि जब मोटा रखेंगे तो थोड़ा सा सिकने में टाइम लगेगा, है ना? और अगर पतला रखेंगे तो ये जल्दी से सिक जाएगा। आप चाहे और आपको पसंद है अगर तो फिर आप छोटे छोटे पैन केक जैसे भी बना सकते हैं, पर मैं इसमें बड़े साइज़ का बना रही हूँ। तो चलिए इसी तरीके से हम अपने जो हमारा मिक्सर ना उसको फैला के और अच्छे से इसको हम सेट कर देंगे। देखिए इस तरीके से चारों तरफ़ से मैं गोल शेप में बना रही हूँ। आप चाहें तो दूसरा शेप भी दे सकते हैं। तो देखिए मैंने कितने अच्छे से इसको फैला दिया है। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए इसको अच्छे तरीके से फैलाने के बाद मैंने यहाँ पे इसको कवर कर दिया है और कवर करके हम इसको स्लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तो चलिए एक बार हम बीच में चेक कर लेते तो यहाँ पे जो हमारा मिक्सर है ना, अभी थोड़ा सा गीला सा है। अगर हमारा मिक्सर गीला है तो यानी कि ये अभी हमारा एक तरफ़ से पका नहीं है, इसको हम दोबारा से कवर कर देंगे और थोड़ी देर और पकने देंगे। तो यहाँ पे पाँच से छह मिनट यहाँ पे आराम से लग जाते हैं स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। और देखिए यहाँ पे अब ड्राई हो चुका है, दोबारा से मैंने खोल के देखा है तो। और इस पे हम थोड़ा सा ऑयल डालकर ना इसको हम फैला देंगे, जिससे हमारा जो नाश्ता है ना दूसरी तरफ़ भी अच्छे से सिक सकेगा। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको हमें पलटना है। ये एक तरफ़ से सिक चुका है तो अब हमें क्या करना है, इस तरीके की कोई भी प्लेट लेनी है, उस पर हम इस तरीके से कवर करेंगे पैन के ऊपर और इसको पलट देंगे। तो देखिए कितनी आसानी से ये पलट गया है, टूटेगा भी नहीं और इसको हम वापस से पैन में डाल देंगे। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है हमारे नाश्ते में और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। और इसी तरीके से हम दूसरी तरफ़ भी इसको कवर करके ना स्लो टू मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। इसको सेकने में फ्रेंड्स बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए कुछ देर बाद हम इसको ओपन करके देखेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया सा हमारा नाश्ता है ना, सीख चुका है, दूसरी तरफ़ से भी ये सीख चुका है। तो अब हमें क्या करना है, हम इसको थोड़ा सा उठा करके देखेंगे कि इस पीछे का कलर कैसा हुआ है और पका है या नहीं। तो देखिए आप देख सकते हैं दूसरी तरफ़ से भी हमारा नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सीख चुका है। और अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसको हमें एक से दो बार अच्छी तरीके से पलटते उलटते ना सेक लेना है और इसको खुला सेकना है, जिससे कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए दोनों तरफ़ से। तो चलिए इस तरीके से हम इसको सेक लेंगे। तो लीजिए यहाँ पे हम, मैंने नाश्ते को ना एक से दो बार पलटते हुए ना अच्छी तरीके से सेक लिया है और ये दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक चुका है। अब इसको उठाने में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए हल्का सा ये टाइट जैसा लगेगा, वैसे तो सॉफ्ट है।
पर गीला जैसा नहीं है। तो चलिए अब अपने नाश्ते को निकाल लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बनके तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट सा। और ये नाश्ता इतना टेस्टी बनके तैयार होता है फ्रेंड्स, बड़े बच्चे सभी लोग इसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो तो मैंने यहाँ पे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप हरी धनिया की चटनी के साथ, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और शेप में थोड़ा सा चेंज कर दिया है मैंने, बच्चों को शेप अलग होता है तो ज़्यादा पसंद आता है। तो आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।